प्रगतिशी समाजवादी पार्टी के राष्ट्रिय महासच्चिव आदित्य यादव का जनम दिन बड़ी धूंधाम से मनाया गया आग्राप प्रगतिशी समाजवादी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष नितिमी कोली के निर्देश पर आज छावनी विधान सभा महासचिव मुन्ना खान के नित्रित्व में इग्काव प्रमुक कार्याले पर जनम दिन मनाया गया राष्ट्री या महासचिव ने सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए सभी लोगों को फल वा से निताइज मास्क बाटे सभी छावनी टीम में केक काट कर जनम दिन मनाया सभी कार्यकरताओं में जोश रहावर छावनी विधानसभा अध्यक्ष मुविन खान ने कहा कि आज हमारे नेता का जनम दिन आज हमने इस खुशी में शोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए केक काट कर वो मास्क से निताइज फल वित्रण किये वो उनके लंबी उम्र की दूआ की चावनी विधानसभा प्रमुख महासचिव मुन्ना खान ने कहा कि हमारे नेता जमीनी नेता है आज उनके जनम दिन के मौके पर आम जनता के बीच में बड़ी धूनधाम से जनम दिन मनाया है इस दौरान प्रमुख रूप से मुन्ना खान प्रमुख महासचिव चावनी विधान सभा अमरिजोट सिंग साहनी महानगर अध्यक्षिय विजिन सभा जुबेर खान मीडिया प्रभारी जावेद खान सचिव चावनी विधान सभा पवन चिंद्रपाइल सिंग रवी चावनी टीम के साथ आदय ज्यादब जी का बड़्य मनाया और हम यह ओवां में यह जोसा है कि हम गली-गली मौले जा जाके गलीयों को सेनेटराज करते हुए गलीयों को साफ करा है और कराते रहेंगे और आने वाली सरकार अगर हमारी सरकार आती है तो हम जनता के लिए ब आज हमने आदब जी का बड़े मनाया है पड़ी दुमदाम के साथ पूरी टीम के साथ मनाया है और है ऐसी मनाते रहेंगे जैहिंद जैभारत आज हमने सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए मास्क वितर इवं फल और केक कार्ण का जनम दिन बनाया आज सभी युवा में जोश है और हम लोग हमेशा कोरान काल को देखते हुए लोगडाउन को देखते हुए हमेशा हमने सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए मास्क सैनिटाइज और आज जनम दिन के मौके पर भी हमने इसी तरीके से गरीव असाय और मजदूरों के युवजन सभा आज हमारे राश्ट्रे महासचिव शिर्यादित्य यादव जी के जनम दिन के उपलक्ष में चाबनी विदान सभा अद्यक जनाम उबीन खान चाबनी विदान सभा प्रमुक महासचिव जनाम मुना खान जी के नित्रत्व में गरीब और आसा है लोगों को म मास्क फल एवं पानी वित्रण करके उनके जनम दिन पर कोवर्ट प्रोटकॉल के तहट मनाया जा रहा है सबसे पहला मुद्दा तो हमारा किसानों का रहेगा किसानों के हित्स में सरकार सबसे वो हमेशा से खड़ी रहे है और आगे भी खड़ी रहेगी उनकी सारी मांगे पूरी करी जाएंगी और उनके साथ कदम से कदम मिलाके आगे बढ़ेगी सरकार अभी इस विशे पर कुछ कहा नहीं जा सकता है ये माननी है हमारे राश्ट्रहत्निक जी का फैसला होगा जैसा वो बोलेंगे वैसा हम पर